तो हेलो भाई, कैसे हो आप सब? तो भाई welcome to our channel DefenceGuidance। तो आज इस वीडियो में हम फॉर्म फिलिंग देखने वाले हैं, कैसे पूरा फॉर्म फिल होगा airforce का, क्योंकि काफ़ी एक साल बाद ये फॉर्म फिर से मतलब कि भरे भरे भरने जा रहे हैं, काफ़ी एक्साइटेड हैं। तो देखिए हम आपको बताते हैं कैसे कैसे क्या क्या प्रोसीजर है इसका। और देखो भाई फ़ोन से और पीसी से क्या फ़र्क पड़ता है इतना करने में। यहाँ पर देखो, अगर पीसी से करना चाहते हो, कोई कुछ भी करना हो, यहाँ पर देख सकते हो अप्लाई ऑनलाइन इनटेक एक दो हज़ार बाईस यहाँ पर लिखा हुआ है। यहाँ पर क्लिक करोगे डायरेक्ट आपको वो ही सेम सेम साइन इन वाला पेज पे लेके चला जाए आने वाले हैं जी, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर न्यू यूज़र एंड रजिस्टर पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आओगे तो भाई पूरा आपका सारा चीज़ आपको सामने आ जाएगा। लेकिन हम आपको लेके चलते हैं पीसी पर, ठीक है, लैपटॉप पर लेके चलते हैं और वहाँ आपको दिखाएंगे कैसे कैसे क्या क्या प्रोसीजर करना है। तो आप फ़ोन से भी भर सकते हो और लैपटॉप से भी भर सकते हो, ठीक है। तो चलिए हम पीसी पे यानी लैपटॉप पे अपने चलते हैं और वहाँ पर देखते हैं।
सबसे पहले आपको न्यू यूजर या रजिस्टर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है रजिस्ट्रेशन करने के लिए। अब सबसे पहले यहाँ पर कुछ बेसिक जानकारी आपको फिल करनी है। सबसे पहले आप यहाँ पर कैंडिडेट का नाम देंगे और ये आपके मैट्रिकुलेशन के सर्टिफिकेट एंड मार्कशीट के अकॉर्डिंग होना चाहिए। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देना है पेरेंट्स नेम और इसके बाद नीचे आपको आपकी active and valid valid mail ID आपको यहाँ पर देनी है। आपकी नेशनलिटी क्या है वो आप सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपका जेंडर क्या है वो आप सेलेक्ट करेंगे। आपका टेन डिजिट का मोबाइल नंबर आपको यहाँ फिल करना है। आप कोई भी एक सिक्योरिटी क्वेश्चन यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, उस सिक्योरिटी क्वेश्चन का आंसर आपको यहाँ पर देना होगा और जो भी एक कैप्चा कोड आपको दिया गया है ये फिल करके आप यहाँ से साइन अप या रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को कंप्लीट कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा और एक पासवर्ड जो है वो आपकी मेल आईडी पर सेंड किया जाएगा। तो आपकी जो भी मेल आईडी से आपने रजिस्टर किया है और मेल आईडी पर जो पासवर्ड आया है और जो ये कैप्चा कोड है ये डालकर आप यहाँ पर साइन इन कर लेंगे। साइन इन करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर मिलेगा आपको न्यू पासवर्ड का ऑप्शन। तो यहाँ पर आपको एक पासवर्ड जनरेट करना है। अब पासवर्ड आप कैसा जनरेट करेंगे तो पासवर्ड में फ्रेंड्स एक अपर केस, एक लोअर केस, एक नंबर और एक स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए। अपर केस का मतलब यहाँ पर है कि अल्फाबेट जो है वो फ्रेंड्स ब्लॉक लेटर्स में होने चाहिए और लोअर केस आपको यहाँ पर स्मॉल लेटर्स यूज करने हैं। कोई भी नंबर जीरो से लेकर नौ तक आप यूज कर सकते हैं और कोई भी special character at the rate, hash, star जो भी आप यूज करना चाहें वो आप, आप पासवर्ड में रखेंगे। तो ये सब चीजें आपके पासवर्ड में इंक्लूड होनी चाहिए। उसके बाद आप न्यू पासवर्ड यहां से जनरेट करके सबमिट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहां पर आपको जो न्यू पासवर्ड आपने जनरेट किया है उस न्यू पासवर्ड के थ्रू अब आपको लॉगिन करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहां पर आपका जो ये फॉर्म है ये स्टार्ट हो जाएगा। सबसे पहले आपको मिलता है इंस्ट्रक्शन सेक्शन, आप इंस्ट्रक्शंस पर क्लिक करेंगे। यहां पर फ्रेंड्स आप इंस्ट्रक्शंस को पढ़ सकते हैं और इसमें फ्रेंड्स जो भी एलिजिबिलिटी कंडीशंस आपको दी गई हैं वो आप यहां पर चेक कर लेंगे। इसके लिए फ्रेंड्स आप नीचे आएंगे, डिक्लेयर करेंगे और डिक्लेयर करने के बाद कंटिन्यू करेंगे रजिस्ट्रेशन पेज पर। रजिस्ट्रेशन पेज पर जाने के बाद फ्रेंड्स सबसे पहले है फिल एप्लीकेशन फॉर्म ऑप्शन, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसमें फ्रेंड्स यहां पर आपको देखिए पांच छह स्टेप दिए गए हैं जिस
और हाँ मेरे भाई, अगर आप airforce एक्स वाई या नेवी की प्रिपरेशन करते हो, जिसका एग्जाम 2021 में अप्रैल में होने वाला है, तो उसके लिए इंद्र बैच लॉन्च किया गया है अनअकैडमी की तरफ से, जो कि 12 जनवरी 2021 से लेकर 10 अप्रैल 2021 तक ये चलने वाला है। तो ये फुल बैच कोर्स है जिसमें कि आपको ये छः टीचर्स के ग्रुप अवेलेबल हैं।
और अगर फिजिक्स की बात करें इसमें तो आर एस सर हैं, मैथ के लिए चित्रा मैम है, धर्मदेव मिश्रा सर इंग्लिश के लिए, ऐसे ही इन छह टीचर्स के ग्रुप में ये बैच आपको अवेलेबल हो जाएगा। और अगर बात करें आप एनडीए की तैयारी करना चाहते हो तो भाई एनडीए अल्टीमेट बैच कोर्स 2021 के लिए वज्र बैच लॉन्च किया गया है, जो कि 11 जनवरी से स्टार्ट हो चुका है और 30 मार्च तक चलने वाला है। ठीक है, तो भाई अगर आप कोई भी प्लस सब्सक्रिप्शन लेते हो तो आपको क्या-क्या फ़ायदा होने वाला है, थोड़ा इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो आप तो एक पहला तो ये घर बैठे अपना सारा लाइव क्लास कर सकते हो। दूसरा चीज़, इंडिया के जितने भी टॉप एजुकेटर्स हैं वो इस प्लेटफॉर्म से कुछ जुड़ चुके हैं, तो आप किसी भी टीचर से इस प्लेटफॉर्म पर मतलब कि सभी बेस्ट एजुकेटर से आप यहाँ पर पढ़ सकते हो। तीसरा चीज़, आपको लाइव टेस्ट सीरीज मिलेगा, रेगुलर डाउट क्लियरिंग सेशन होगा और जो भी आप क्लास में पढ़ेंगे उसका पीडीएफ भी प्रोवाइड कराया जाएगा। ठीक है, तो आप कोई भी कोड, कोई भी कोर्स लेना हो तो आप ये कोड जैसे ही डालोगे आपको प्राइस में 10% का ऑफ हो जाएगा। और ये ऑफर जस्ट अभी कुछ दिनों का है, तो भाई 10% ऑफ है। अगर सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो तो यहाँ पर क्लिक करोगे तो रेफरल कोड डालने को आएगा, तो हमारा कोड जैसे ही जो कि डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है वहाँ पर डालोगे तो आपको यहाँ पर परसेंट देखिए यहाँ पर 10% ऑफ हो जा रहा है। और आप कोई भी क्विज ज्वाइन कर सकते हो तो यहाँ पर क्विज भी अवेलेबल रहता है। ठीक है।
इस स्टेप में आप इस फॉर्म को कंप्लीट करने वाले हैं। पर्सनल डिटेल में सबसे पहले टेंथ के जो सर्टिफिकेट है, मार्कशीट है, वो आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। इसमें फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो साइज रहेगा वो आपके अपलोड करने का 10 से 50 केबी के बीच रहने वाला है। जेपीजी फॉर्मेट में आप यहाँ पर ये अपलोड कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपसे पूछेगा कि आप सर्विंग है एनईसी में, आईएफ में या फिर आप सिविलियन हैं, तो आप यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है enter your date of birth, तो आपको डेट ऑफ बर्थ यहाँ देनी है। कैलेंडर पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है और डेट ऑफ बर्थ का जो है आपको क्राइटेरिया इसकी डेट के बीच में होना चाहिए, तो ही आप एलिजिबल होंगे अप्लाई करने के लिए। तो आपके अकॉर्डिंग जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप सेलेक्ट करेंगे और इसके बाद फ्रेंड्स सेवन कंटिन्यू कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स क्वालिफिकेशन सेक्शन ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए आपको टेन प्लस टू की डिटेल देनी है या फिर थ्री ईयर डिप्लोमा की डिटेल आपको देनी है। अगर आप ten plus two pass out हैं आप इस ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे और इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको नीचे पूछा जाएगा कि आपका यहाँ पर जो फिफ्टी परसेंट एग्रीगेट परसेंटेज है वो आपके पास है या नहीं है, वो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं क्योंकि ये एलिजिबल है, इसके लिए ही आपको यहाँ पर अप्लाई करना है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको अब ग्रुप मिलेगा, ग्रुप किस पोस्ट के लिए, किस ग्रुप के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, ग्रुप एक्स, वाई या फिर दोनों के लिए। तो अगर आप एलिजिबल है दोनों के लिए तो दोनों सेलेक्ट कीजिए, एक के लिए है तो आप एक यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। ऐसे ही फ्रेंड्स यहाँ पर अगर आप डिप्लोमा होल्डर हैं तो डिप्लोमा भी आप सेलेक्ट करेंगे। आपसे यहाँ पूछेगा कि परसेंटेज आपके पास है या नहीं है, और डिप्लोमा वाले सिर्फ ओनली ग्रुप एक्स के लिए एप्लीकेबल होंगे और डिप्लोमा स्ट्रीम यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। और यहाँ पर फ्रेंड्स बाकी की जानकारी आप अपने अकॉर्डिंग फिल कर सकते हैं। तो ये फ्रेंड्स आपकी जो जानकारी है, एलिजिबिलिटी कंडीशंस है, उसके अकॉर्डिंग आपको ऑप्शंस को सेलेक्ट करना है। और इसके बाद आपका जो बोर्ड का नाम है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। आपका जो भी बोर्ड है दी गई लिस्ट में से वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो आपकी जो बोर्ड है जिससे आपने पास आउट किया है वो आप यहाँ पर फिल कर देंगे।
नेक्स्ट ऑप्शन है आपका एग्रीगेट या फिर ग्रॉस परसेंटेज। अब यहाँ पर टेन प्लस टू या इंटरमीडिएट या उसके इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन में आपकी जो भी परसेंटेज है वो आपको यहाँ देनी है और कोई भी डेसिमल अलाउड नहीं है। अगर आपकी 59.99 परसेंटेज है तो आपको 59% लिखना है, ना कि 60%। ये चीज़ आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा। तो आपको आपकी जो ओवरऑल परसेंटेज है वो लिखनी होगी। आपकी जो ओरिजिनल स्कैन कॉपी है टेन प्लस टू की वो आपको यहाँ पर देनी है और यहाँ पर फ्रेंड्स आप इसको अपलोड करेंगे। इसमें भी फ्रेंड जो साइज है वो आपका 10 से 50 केबी का ही रहेगा और जेपीजी फॉर्मेट में आप अपलोड करने वाले हैं। अब यहाँ पर पूछा गया है परसेंटेज जो कि इंग्लिश की रहेगी, तो आपके जो इंग्लिश में परसेंटेज है टेन प्लस टू में वो आपको यहाँ पर देना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है मैथमेटिक्स की परसेंटेज जो कि आप यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद है फिजिक्स की परसेंटेज जो कि आपको यहाँ पर एंटर करनी है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि आपके पास कोई भी एडिशनल मार्कशीट है जिसमें आपने इंप्रूवमेंट के लिए अप्लाई किया था, इंप्रूवमेंट किया है आपने, तो आप उसके लिए यस या नो कर सकते हैं और अगर यस करते हैं तो वो मार्कशीट भी आपको अपलोड करनी होगी, नहीं है तो आप इसमें नो करेंगे और इसके बाद सेवन कंटिन्यू करेंगे। इसके बाद है एडिशनल डिटेल्स। तो एडिशनल डिटेल में फ्रेंड्स अगर आपके पास एनसीसी सर्टिफिकेट है तो यस या नो कर सकते हैं। अगर आप सन हैं, सर्विंग, रिटायर्ड, डिस्चार्ज या डिजीज airforce पर्सनल के, तो आप यहाँ यस या नो कर सकते हैं। इंडियन आर्मी, इंडियन नेवी या किसी भी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन स्टेट के डिस्चार्ज कैंडिडेट है तो यस या नो कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है फिजिकल आपका रिक्वायरमेंट्स। तो आपके बॉडी पर, आपके चेहरे पर, हाथ पैर पर कोई भी विजिबल कट का निशान है, कोई मोल है, कोई बर्न का निशान है तो आप यहाँ पर दे सकते हैं। नहीं है विजिबल तो आप यहाँ पर नो मार्क की एंट्री कर देंगे। अब आपको यहाँ पर कुछ जानकारी फिल करनी है। सबसे पहले आपका हाइट जो कि आप सेंटीमीटर में फिल करेंगे, आपका चेस्ट साइज जो कि आप इंचेस में फिल करेंगे, आपका वेस्ट साइज जो कि आप इंचेस में फिल करेंगे और शू साइज जो कि इंडियन रेस के रेंज जो आपकी होती है उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर फिल करना होगा। तो आप अपने अकॉर्डिंग जो भी आपका यहाँ ऑप्शन अप्रोप्रिएट है, आपके जो भी चेस्ट साइज है, आपका वेस्ट साइज है और आपको नहीं पता है तो आप घर पर जो इंची टेप होती है उससे भी नाप सकते हैं और उसके बाद यहाँ पर एग्जैक्ट कम से कम आप एग्जैक्ट वैल्यूज को यहाँ पर पुट करेंगे। तो ये आप इंचेस में फिल करेंगे, हाइट आपकी सेंटीमीटर में फिल करेंगे और उसके बाद सेवन कंटिन्यू आप कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन है आपके कम्युनिकेशन डिटेल का। तो यहाँ पर देखिए आपका house number, street, colony, locality जो भी है वो आप लिख सकते हैं और आपका जो पूरा एड्रेस है वो आप यहाँ पर फ्रेंड्स एंटर कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आपका आएगा कंट्री का, तो आपको कंट्री चूज करनी है, आपका स्टेट चूज करना है किस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं। इसके बाद आपका डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, आपकी तहसील कौन सी है वो आप यहाँ फिल करेंगे, आपका विलेज या टाउन आप यहाँ देंगे, आपका पोस्ट ऑफिस देंगे और इसके बाद फ्रेंड्स नीचे है आपका आधार कार्ड नंबर। तो ये ऑप्शनल है, देना जरूरी नहीं है, पर अगर आपके पास आधार कार्ड अवेलेबल है तो आप 12 डिजिट का आधार कार्ड नंबर दे सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर आपका पिन कोड नंबर देना है। इसके बाद नीचे अगर आपका current address, permanent address same है तो आप यहाँ पर सेम पर क्लिक कर देंगे, ये कॉपी हो जाएगा। और ये अलग अलग भी है तो आप अलग अलग एंट्री कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगी। तो अपने अकॉर्डिंग डिटेल्स को फिल कीजिए और उसके बाद यहाँ पर सेवन कंटिन्यू कर दीजिए। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आएगा फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर ऑप्शन। तो यहाँ पर देखिए आपको जो आपकी दो तीन चीजें अपलोड करनी है। सबसे पहले है फोटोग्राफ। अब फोटोग्राफ के लिए फ्रेंड्स मैं आपको यहाँ पर एक गाइडलाइन शो कर देता हूं। तो ये इसी की गाइडलाइन है जो कि intake zero one slash two thousand twenty two के लिए है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स अपलोड करनी है आपको फोटो।
जिसमें फ्रेंड्स ये दिसंबर 2020 से पहले की ना हो। और यहाँ पर फ्रेंड्स जो पासपोर्ट साइज कलर फोटोग्राफ होगी, ये फ्रेंड्स आपकी जो ब्लैक स्लेट आपने फ्रंट पर चेस्ट पर रखी हो और उस पर आपका नाम और डेट ऑफ फोटोग्राफ आपका लिखा हो, वही आप यहाँ पर अपलोड करेंगे। और ये चीज़ ध्यान रखिएगा, अगर आप यहाँ पर ऐसे अपलोड नहीं करते हैं तो चांसेस आपके कम होते हैं यहाँ पर रिजेक्ट होने के, पर फिर भी अगर अगर मान लीजिए कोई प्रॉब्लम होती है आने वाले फ्यूचर में तो फ्रेंड्स वो आपके ऊपर जिम्मेदारी हो जाएगी। तो मैं यहाँ पर जो गाइडलाइन बता रहा हूँ या फिर जो ऑफिशियल आप वेबसाइट पर भी चेक कर सकते हैं, तो यहाँ पर आपको ब्लैक स्लेट वाली फोटो आपको देनी है, आपके चेस्ट पे सामने होनी चाहिए और उस पर डेट ऑफ फोटोग्राफ आपका मेंशन होना चाहिए। तो यही आप यहाँ पर अपलोड करेंगे और साइज 10 से 50 केबी का रहेगा। सिग्नेचर का भी साइज 10 से 50 केबी का रहेगा और लेफ्ट थंब इंप्रेशन का साइज भी 10 से 50 केबी का रहेगा। जेपीजी फॉर्मेट में आप ये अपलोड करेंगे। तो फ्रेंड्स मैंने अभी सैंपल के तौर पर अपलोड कर दिया है क्योंकि मेरे पास एक पुरानी फोटो है तो नई फोटो आपको अपलोड करनी है। जैसे मैंने कहा डेट उसकी पुरानी नहीं होनी चाहिए, यहाँ पर फ्रेंड्स दिसंबर 2020 से ज़्यादा पुरानी नहीं हो, लेटेस्ट फोटो आपको अपलोड करनी है। मैंने सिर्फ एक सैंपल के तौर पर फोटो अपलोड की है कि आपको कुछ इस तरह से फोटो अपलोड करनी है। नाम और डेट ऑफ फोटो आपको देना होगा, आपके सिग्नेचर और आपका जो लेफ्ट थंब इंप्रेशन है वो आप यहाँ अपलोड करेंगे। इसके बाद ही आप यहाँ से इसको डिक्लेयर करेंगे और प्लेस लिखेंगे और इसके बाद सेव एंड कंटिन्यू करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो पहला स्टेप है ये कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद आपको सेलेक्ट सिटी करनी है, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको देखिए एग्जाम सिटी प्रेफरेंस जो कि फेज फर्स्ट के लिए है और फेज टू के लिए आपको यहाँ पर सेंटर प्रेफरेंस देनी होगी। सबसे पहले आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको लिस्ट मिल जाएगी सेंटर्स की। तो आपके अकॉर्डिंग जो भी आप सेंटर यहाँ पर लेना चाहें वो आप यहाँ पर ले सकते हैं और ये लेने के बाद ये ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाएगा। तो इस तरह से आपको यहाँ पर कम से कम फाइव सेंटर आपको यहाँ पर लेने ही होंगे। तो आप अपने अकॉर्डिंग जो भी सेंटर्स आप यहाँ पर लेना चाहें वो आप यहाँ पर ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जब आप पांच सेंटर ले लेंगे, इनमें से अगर आप कोई ऊपर नीचे करना चाहें तो आप यहाँ से अप डाउन कर सकते हैं और इसके अलावा यहाँ पर आप सेव कर सकते हैं सिटी प्रेफरेंस को। इसके बाद नीचे है आपका यहाँ पर फेज टू के लिए, तो यहाँ पर भी आपको पांच सेंटर्स चूज करने होंगे। तो आप अपने अकॉर्डिंग जो भी सेंटर्स यहाँ पर लेना चाहें वो आप यहाँ पर ले सकते हैं। तो आपको यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग सेंटर्स लेने हैं, तो इसमें कुछ बताने को ऐसा खास नहीं है। इसके बाद फ्रेंड्स सेलेक्ट करने के बाद आप इसको भी सेव कर देंगे सेंटर प्रेफरेंस को। और इसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने नेक्स्ट ऑप्शन जो आएगा वो होगा फ्रेंड्स यहाँ पर होम का, तो आपको इस होम वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद देखिए आपके सिटी वाला ऑप्शन भी कंप्लीट हो गया है। इसके बाद मेक पेमेंट ऑप्शन है और लास्ट में आपका प्रीव्यू ऑप्शन है। तो आप मेक पेमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, प्रीव्यू ऑप्शन ओपन हो जाएगा। और प्रीव्यू ऑप्शन ओपन होने के बाद फ्रेंड्स और उसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने आपका जो प्रीव्यू सेक्शन है वो ओपन हो जाएगा। प्रीव्यू सेक्शन ओपन होने के बाद आप यहाँ पर डिटेल्स को वेरीफाई कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ से इसको डिक्लेयर करेंगे और कंटिन्यू टू पेमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे पेमेंट करने के लिए। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए सक्सेस रेशो दिया गया है। यूपीआई से अगर आप पेमेंट करते हैं तो सबसे कम चांसेस होते हैं आपके पेमेंट वेरीफाई होने के। क्रेडिट डेबिट कार्ड में मीडियम है, मतलब आपका जो पेमेंट है उसके 50-50 चांसेस हैं। और नेट बैंकिंग से अगर करते हैं तो सबसे हाईएस्ट रेशो है कि आपका पेमेंट वेरीफाई होगा ही होगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है और इसमें से आप कोई भी ऑप्शन, कोई भी पेमेंट गेटवे को चूज कर सकते हैं और पेमेंट कर सकते हैं।
यहाँ पर फ्रेंड्स आपको फिर से मल्टीपल ऑप्शन मिलेंगे, क्रेडिट या डेबिट कार्ड या नेट बैंकिंग, कोई भी ऑप्शन को सेलेक्ट कीजिए, अपने कार्ड की डिटेल्स को फिल कीजिए और उसके बाद मेक पेमेंट पर क्लिक कीजिए। आपका पेमेंट जैसे ही वेरीफाई होगा, आपका फाइनल प्रिंट आउट या आपका अपना निकाल कर अपने पास रख पाएंगे। सारे स्टेप जैसे ही कंप्लीट होंगे, आपका जो फॉर्म है वो कंप्लीटली सबमिट हो जाएगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने आपको सारी डिटेल बता दी है कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं।